टॉप फाइट स्मार्टफोन अंडर सैवंट टॉप अगर आपका बज़ेड सत्तर-जार सत्तर-जार के बज़े में आप एक पाउफुल स्मार्टफोन देख रहे हो तो बढ़े के यह विडियो सिर्फ आपके लिए वीडि को पूरा देखिना इसके पड़ बन करना स्बाड़ करते हैं वीडियो लेकिन कर लेकिन आपके वीडिव स्प्सक्राइब करन्ध समार्फुन आपको बताऊंगा तो नमुर बाइच स्टार्ट करते हैं सी भी बात करते हैं नमुर फाब की बात करो नमुर फाइब पर यार मैंने रख्था समसेंग ग्लैक्सी अज्टोंटी प्लस को सबसे पहले में आपको कहाना जाता हूं आपको एक स्टालिश डिजान मिल जाता है प्लस इसके color वगारा बहुत प्यारे देखनी को मिल जाता है प्लस आपको प्रसासर भी बहुत तगड़ा मिल जाता है अगर आपने hardcore gaming करने है मतलब अगर आपने high graphic पे gaming करने है आप easily normally कर सकते हो प्लस भाई अगर आपने vlogging करने है उसके असासाथ आपको camera के related smartphone चाहिए तब भी आपके लिए best deal हो सकता है Samsung Galaxy S20 Plus विकल्स आपको 8K video option मिल जाता है back camera में front camera में आपको 4K option मिल जाता है जो की बहुत तगड़ा होनी वाला है अगर आपने Cinematic shoot करना, vlogging करने है, travel vlogging करने है, Reels बनाते हो, TikTok बनाते हो आपके लिए perfect deal हो सकता है प्लस भाई अगर आपने call of duty होगे या PUBG बगरा होगे high graphic पर अगर आप खेलना जाते हो, आप easily खेल सकते हो, plus मैं आपको बताना जाते हो, Samsung का privacy system बहुत तगड़ा होता है अगर आपने document, photos, videos बगारे privacy में रखने है आप easily normally रख सकते हो, plus आपको एक non-changing smartphone मिल जाता है, and इसका budget भी बहुत जादा सही है, आपको 50,000 से लेके आपको 60,000 के budget में, Samsung Galaxy S20, plus easily normally मिल जागा, plus इसका price और भी कम होने बाला, because Samsung Galaxy S21 नया launch हो गया, तो इसका price 100% मैं शौर हूँ, इसका price कम होने ही बाला है, तो आपके लिए perfect deal हो जपी, अगर आपको Samsung का ही smartphone चाहिए, ठीक है, plus इसके design color बगार भी सच में मुझे, तो इसका look को बहुत इसके main specification की, मैं आपको deeply थोड़ा सा बता देता हूँ, तो इहाँ display की बातों को 6.7 inch dynamic AMOLED display मिल जाते है, पर sensor की बातों का Xnox 990 देखने को मिल जागा, जो की 7 animated technology के साथ बेज़ जा, बहुत तगड़ा, plus इसमें दो वेर्ट देखने को मिलें, Xnox 990 and Snapdragon 865, ठीक है, दोनो 7 animated technology के साथ बेज़ जाब बहुत अगरे, storage की बात करूं, आपको 8GB RAM मिल जाते है, प्लस 12GB storage, बैंटरी की बातों को 4500ms की बैंटरी मिल जाते है, प्लस fast charging बगार अभी आपको सब कुछ देखने को मिल जागा, camera की बातों को core camera मिल जाता है, 64MP, प्लस 12MP, प्लस 12MP, प्लस 12MP, प्लस 2 प्लस के और ये smartphone भी आपके लिए perfect deal हो सकता है, अभी आगे बात करते है, number 4 की, number 4 की बात करूई है, number 4 पर मैंने रखा iPhone 11 को तो यार, अगर मैं smartphone की बात करूँ न, इसका भी design आपको बहुत stylish मिल जाते है, इसके color बगार आप बहुत प्यार आते है, प्लस इसका processor बहुत यार, आपको A30 बाउन एक chipset देखने हो मिल जाता है, जो कि 7 nanometer technology के साथ, अगर आपने high graphic पर gaming करनी है, आप कर सकते हो, प्लस भाई, अगर आपको camera के related भी smartphone चाहिए, आपके लिए perfect deal हो सकता है, अगर आपने vlogging करनी है, आपके लिए best deal हो सकता है, प्लस भाई, मैं आपको बत देखने को मिलता है, जो कि सच्च में जल्दी खतम हो जागी, अगर आपने high graphic पर gaming करनी है, जब अगर आपने cinematic भाई शूट करना ठीक है, तो इसकी battery थोड़ी से कम मिल जाते है, वैसे overall देखा जाए, यह smartphone आपको पूरा loaded मिल जाता है, अगर आपने long time बेट smartphone को रखना है, आप easily normally ही रख सकते हो, मैं आपको main specification बता देता हूँ, डीप लीठीक है, तो यह display की बातों को 6.1 inch liquid routine या display मिल जाते है, अप processor की बातों को 831 chip set मिल जाता है, storage की बातों को 4 GB RAM मिल जाते है, plus 3 video में देखने को मिलता है, 64 GB storage, 128 GB storage, 256 GB storage, जो भी आपके बचल में set बैठता है, ज 12 MP, selfie की बातों को 12 MP, selfie में भी आप 4K video recording कर सकते हो, price की बात करूं, इसका जो 64 GB वेरिट है, वो आपको 50,000 के बज़रे में मिल जाते है, जो 128 GB वेरिट है, वो आपको 58,000 के बज़रे में मिल जाते है, जो 256 GB वेरिट है, वो आपको 60,000 से थोड़ा सा अपर देखने को मिल जात परसासर भी तगड़ा, gaming के लिए भी बैस्ट है, प्लस मैं आपको कहना जाता हूँ, camera भी इसका बहुत good मिल जाता है, अब यह आगे बात करते है, number 3 की, number 3 की बात करूं, number 3 पर मैंने रखा M11 को, तो इसरब से पहले मैं आपको बताना जाता हूँ कि यह smartphone नया launch हुआ, ठीक nanometer technology के साथ, अगर आपने high graphic पर gaming करनी है, आपके लिए तो बहुत तगड़ा होने वाला, plus इसका camera भी बहुत तगड़ा, आपको 8K video option मिल जाता है, back camera में, but आपको front camera में 4K option भी नहीं मिलता है, तो भी अगर आपने vlogging करनी है, आपको front camera में 4K option नहीं मिलेगा, जो कि थोड़ 801-inch AMOLED display मिल जाती है, जो की 120 refresh rate के साथ आती है, तो यार 120 refresh rate सच में matter करता है, ठीक है, तो sensor की बातों को snapdragon 888 देखने को मिल जाता है, जो की 590 technology के साथ, base dash storage की बात करूँ, ये 2 video में देखने को मिलेगा, 8GB, 12GB, जो भी लेना जाती हो, आप ले सकते हो, battery की बात करूँ, 5 megapixel selfie की बात करूँ को 20 megapixel selfie देखने को मिल जाती है, तो यार, main specification में आपको MI 11 के भी बता दी, अगर आपने स्मार्टफोन के हो जाना है, आप इस स्मार्टफोन के और भी जा सकते हो, लेकिन जो मैं आगे फोन बताँ को इस से भी पूरे loaded होने वाले है, अभी आगे बात करत प्लस भाई, इसका प्रसासर उससे भी तगड़ाया, ठीक है, आपको A4E Bonic चिपसेट देखने को मिल जाता है, जो कि 5.9 meter technology के साथ भी इस जाए, अगर आपको gaming के लिए चाहिए, आपके लिए भी पोफेट डील हो जाता है, इसके मानेस पांट की भी मैं आपके साथ, जो ह की सच्चा मैं जूर नहीं बोरूँका भी बात करते हैं, इसके में स्पेसिफिकेशन सी थोड़ी से डीपली बता लेता हूं, तो यहां डिस्प्ले की बातों को 5.4 इंचर सुपर डिस्प्ले मिल जाते है, जो की OLED डिस्प्ले प्रसासर की बात करूं, आपको A40 Bonic 12 Megapixel, 4K option मिल जाता है, back camera में, front camera में आपको 4K option मिल जाता है, selfie आपको 12 Megapixel के साथ देखने को मिलेगी, तो यहार main specification में आपको बता दिया, iPhone 12 mini game, मैं आपको repeat कर देना जाता हूं भी, अगर आपको एक handy smartphone चाहिए, तब आपके लिए best deal हो सकते है, ठीक है, अब आगे बात करत the front camera में भी, आपको 8K option मिल जाता है, because आपको एक flip camera मिल जाता है, design, इसका design या color अगर आप बहुत भी हारे है, plus अगर आपको gaming के लिए smartphone चाहिए, तब भी best, अगर आपको camera के according smartphone चाहिए, तब भी best आपके लिए होने चाला होने वाला है, ठीक है, आपको एक powerful smartphone मिल जाता है, जो कि smartphone की सच में खास हैं मिल जाते है, तो that's why इसको मैंने number one पर रखा भी बात करते है, इसके main specification की, तो यह display की बातों को 6.67 inch super AMOLED display मिल जाते है, जो कि 90 refresh rate के साथ आते है, पर sensor की बातों को snapdragon 864 plus देखने को मिल जाता है, जो कि सच में बहुत अगर अगर आपने high graphic पर gaming करन आपको 8 GB RAM मिल जाते है, प्लस 256 GB बैंटरी की बातों को 500 MS की बैंटरी मिल जाते है, प्लस 30 Watt का fast charger प्लस आपको reverse charging भी मिल जाते है, camera की बात करो camera and selfie आपको same देखने को मिल जाते है, प्राइज की बात करो आपको 70,000 के अप्राक्स Asus Zenfone 7 Pro देखने को मिल जाता है, तो यह main specification मैंने आपको बता दिया, Asus Zenfone 7 Pro के भी, अगर आपने smartphone के हो जाने है, आप इस smartphone के आप भी जा सकते हो, तो यहार अभी मैंने आपको top 5 smartphone बता दिया, जो की stylish design है, gaming के लिए भी best है, camera के लिए best है, तो आपको तगरी display मिल जाते है, design look बगार भी आपको पूरा अपर मिल जात आपको description box में देखने को मिल जाते हैं, तो भी मिलते हैं, next video में नहीं वीडियो के साथ, thank you